हेलो फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। और यहाँ पर लगातार हमसे एक कॉइन के बारे में पूछा जा रहा है जिसका नाम है Floki. और Floki हमने भी नोटिस किया और हमें लगा क्यों ना इसके ऊपर इन डिटेल वीडियो बनाई जाए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग Meme coins को होल्ड करते हैं। क्या ये सिर्फ मीम कॉइन है या उससे बढ़कर भी ये कुछ कर रहे हैं, इसको समझने की कोशिश करेंगे। और India से रिलेटेड एक अपडेट निकल के आई है इनकी, वो भी बताएंगे। और ओवरऑल ये एक्टिव हैं कि नहीं है उस बारे में भी थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। और इसके प्राइस का भी हम एनालिसिस इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो दोस्तों, हर बार की तरह सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट यही करेंगे, अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारी फैमिली का हिस्सा बनिए और हमारे को लाइक ज़रूर करके जाओ, क्योंकि यही आपका प्यार है जो आप लाइक के माध्यम से हमें शेयर करते हो। और जिस हिसाब से हमसे लोगों ने क्वेरी करी और Elon musk की जो ट्वीट आते हैं, हमें लगा कि वीडियो तो बनती है। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर सबसे पहले ये Floki है क्या और ये Floki नाम आया कहाँ से, सबसे पहले आपको ये समझने जो है ज़रूरी है। क्योंकि अगर मैं बात करता हूँ 2021 का दौर था जब हम Doge coin, meme coin, Shiba Inu इन सब की बात करते थे और हमने देखा है कि कहाँ तक पहुँच गए थे ये कॉइन्स और कुछ पैसों में या कुछ हज़ारों रुपए से ये लाखों रुपए तक पहुँच गए थे। तो ये Floki एकदम से, क्योंकि Meme coins इतने सारे हैं और अगर बात करें तो डॉज, Shiba Inu के बाद Floki एक बड़ा कॉइन निकल के यहाँ पे निकल के आ रहा है और लगभग 200 के आसपास इसकी रैंक। और जिस हिसाब से जो सबसे इंटरेस्टिंग है जो हमने ऑब्जर्व करी, Elon musk का अभी रिसेंटली एक ट्वीट आया था और उसके बाद तो कहीं ना कहीं हमें लगा कि भैया इसके बारे में तो अब हमें बात करनी ज़रूरी है, और वो था 15 फरवरी का। और उन्होंने, आपको याद होगा, Elon musk ने एक वोटिंग कराई थी कि हम Twitter का नया सीईओ ढूंढ रहे हैं और लेकिन क्या मैं रहूं या नहीं रहूं। तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप जो है सीईओ का पद छोड़ दो, ये चीज़ निकल के आई थी। लेकिन उसके बाद क्या निकल के आया कि उन्होंने बोला ठीक है, कोई सूटेबल जो कैंडिडेट हमें मिलेगा तो हम जो है उसको यहाँ पे फिल करेंगे या मैं उसको हैंडओवर कर दूंगा, Twitter का सीईओ बना दूंगा। अब यहाँ पर 15 फरवरी, ये लगभग का, काफ़ी टाइम हो गया है इस ट्वीट को, लेकिन यहाँ पर 15 फरवरी को all of the sudden out of the blue उन्होंने एक ट्वीट किया और इसकी वजह से Floki नाम दोबारे से लोगों की ज़बान पे आ गया। और इस ट्वीट के बाद में Floki के अंदर 50 से 100% की ग्रोथ देखने को मिली। और अगर बात करते हैं रिसेंट डिप से, ये 3-4 गुना अपना बढ़ गया। तो वो ट्वीट जो था वो था कि The new CEO of Twitter is amazing, और उन्होंने एक फोटोग्राफ लगाई और वो थी Floki की, डॉग की। और यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा डिटेल में देखोगे इस मूवी, इस पिक्चर को, तो आपको लगेगा सिग्नेचर पे जो है, जो डॉग का हुआ था पॉ, उसका निशान है और नेम में है Floki और टाइटल है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। तो ऐसे जो ट्वीट हैं कहीं ना कहीं वो इनडायरेक्टली यही मैसेज दे रहे हैं। और एक सब बड़ा सवाल निकल के आया कि क्या Elon musk इसको सपोर्ट करते हैं? इसको भी थोड़ा समझाने की मैं कोशिश करूंगा, अगर वो सपोर्ट करते हैं तो उसके पीछे का रीजन क्या है। लेकिन इस ट्वीट ने कहीं ना कहीं Floki की किस्मत बदल दी और ये कहना भी गलत नहीं होगा कि एक्चुअल में इस Floki नाम को या इस टोकन के जो हम सुन रहे हैं उसमें एक इंपॉर्टेंट रोल या आप कह लीजिए Elon musk के ट्वीट्स का ही सबसे ज़्यादा इसके अंदर हमें रोल दिखता है। अब इसको समझिए क्या हुआ था। लगभग डेढ़ साल के पहले जब हम Doge coin की बात करते थे, Shiba Inu की बात करते थे, लगातार वो बढ़ रहे थे, तो यहाँ पर Elon musk ने एक ट्वीट किया था 25 जून 2021 को। ध्यान रखिएगा इस ट्वीट को, इन चीज़ों को आप ऑब्जर्व कीजिएगा। और उनका जो ट्वीट था वो था, my Shiba Inu name will be, my Shiba Inu will be named Floki. अब भैया Floki जब हुआ तो जो एक इनकी टीम थी Floki वालों की वो एक्टिवेट हुई और उसी दिन वो meme token जो है कॉइन टोकन जो है बना दिया गया और भैया उसको लॉन्च कर दिया गया। अब बहुत सारे लोगों के मन के अंदर यही चीज़ निकल के आती है, क्या Floki और Elon musk का रिलेशन है या वो इंटेंशनली किया गया या नहीं किया गया। अगर यहां तक तो बात हो जाती तो समझ में आता, लेकिन जब वो बिल्ड कर दिया और उसके बाद एक और ट्वीट आया Elon musk का, वो आया 13 सितंबर को, जून जुलाई अगस्त सितंबर, 2-3 महीने बाद, Floki हैज़ अराइव्ड, और उन्होंने एक और ट्वीट किया और वो टीम को एक्सपेक्टेड था कि Floki की कि भैया वो ज़रूर ट्वीट करेंगे, और उसके बाद हमने इसको और पंप होते देखा। और हालात ये हो गए कि ये कॉइन काफ़ी मल्टीपल टाइम्स बढ़ गया। उसके बाद 2001 अगर मैं बात करता हूँ 21 में जब बुल मार्केट का पीक पे था बिटकॉइन, तो ये भी अगर देखते हो तो इसका प्राइस भी लगभग 0.000 से 0, मतलब, मतलब काफ़ी गुना बढ़ गया। और उसके बाद हम इसको थोड़ा ढलान में देखते आए और ऑल ऑफ द सडन, क्योंकि मार्केट भी बेरिश चल रही थी, लेकिन ऑल ऑफ द सडन दोबारे से हमें अभी जो है इसका प्राइस एकदम से स्पाइक होता दिख रहा है। और अगर आप देखते हो तो लगभग 0.00001 से लेके आप देखते हो तो 0.0005, मतलब 4-5 गुना ऑलरेडी बढ़ चुका है।
लेकिन इस Floki कॉइन के अंदर, टोकन के अंदर कुछ अलग है कि नहीं है। यहाँ पर अगर दूसरे ओवरऑल कॉइन से कंपेयर करते हैं तो इनकी टीम जो है काफ़ी एक्टिव लगती है। और यहाँ पर अगर कंसीडर करते हो तो हमने देखा है ज़्यादातर वो लॉन्च करते हैं और फिर पैसा कमाते हैं, फिर ठंडे हो जाते हैं। लेकिन इनकी टीम लगातार जो है काफ़ी एक्टिव यहाँ पे देखने को मिल रही है। और अगर टोकन की बात करें तो ये मीम कॉइन से बढ़कर एक यूटिलिटी टोकन की तरह भी यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। प्राइस का क्या करना है उसका तो मैं बाद में बात करूंगा ही, लेकिन अगर ओवरऑल बात करते हैं तो ये कर क्या रहे हैं, इसके अंदर क्या डिफरेंस है। एक तो इनका metaverse NFT play to earn game है, इनका डिसेंट्रलाइज फाइनेंस पे भी ये वर्किंग कर रहे हैं और उसका नाम है Flokifi. और अगर वल्ला इनका जो है गेम है, और एक और चीज़ जो है मार्केट प्लेस है इनका एनएफटी जो कि Floki प्लेसेस के नाम से है। तो ओवरऑल ये इकोसिस्टम है। अगर इनकी ओवरऑल बात करते हैं, रेगुलर टीम एक्टिव रहती है, अपडेट कर रही है, और जो चीज़ कॉइन पाँच चार पाँच गुना बढ़ जाए तो कहीं ना कहीं उसके अंदर हमें लगता है कि काफ़ी कुछ हलचल तो चल रही है, और टीम एक्टिव होने से यही फ़ायदा होता है। अगर मैं इनके टोकन्स की बात करता हूं तो लगभग 20 ट्रिलियन टोकन्स हैं और जिसके अंदर इन्होंने लगभग आधे से ज़्यादा बर्न कर दिए हैं, आधे हैं। और इनका जो ट्रांजैक्शन की बात करते हैं तो तीन परसेंट बाय सेल पे ये ले रहे थे और उसको भी घटाकर zero point zero, zero point three percent के आसपास कर दिया है। अगर मैं टीम की बात करता हूं तो हर मीम कॉइन की तरह ये भी एनोनिमस ही हैं। और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूं अगर कहाँ कहाँ ये अवेलेबल है तो जितने बड़े एक्सचेंज हैं और ख़ासकर Elon musk का जब ये ट्वीट आया था तो उसके बाद काफ़ी बड़े Exchanges ने लगातार इसको जो है लिस्ट कर दिया। अगर बात करते हैं कू कॉइन हो गया, गेट हो गया, हुआबी हो गया और यूनिस्वैप हो गया, और चेन की बात करते हैं तो बीएससी और इथीरियम दोनों चेन पे ये आपको मिल जाएगा और इनको आप स्वैप भी कर सकते हो। अब यहाँ पर Elon musk के ये ट्वीट क्यों निकल के आ रहे हैं वो भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है। अब कई लोग एक थ्योरी बोलते हैं, जो Elon musk के ब्रदर हैं वो एक समझ लीजिए संस्थान चलाते हैं, एनजीओ टाइप का चलाते हैं, और उसके अंदर इन्होंने जो Floki वालों ने मिलियंस डॉलर की जो है डोनेशन दी, और कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि हो सकता है कि इनकी कोई साठगांठ रही हो या इस वजह से Elon musk सपोर्ट कर रहे हो, तो ये भी एक थ्योरी है। और लेकिन Floki नाम से ऐसा कुछ होना, ऑल ऑफ द सडन जो है कॉइन बन जाना, तो बहुत सारी चीज़ें चलती हैं। एक बड़ी जो न्यूज़ निकल के आ रही है और यही हमें जो लगा कि टीम काफ़ी एक्टिव है और इसके अंदर क्या है वो बात करें डिफरेंट डिफरेंट मीडिया चैनल्स पे आपको देखने को मिल जाएंगे वो, या आपकी बात करते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसके अंदर वो पार्टिसिपेट करने की कोशिश करते हैं। दुबई के मॉल के अंदर भी आपको जो है उनके जो है फोटोग्राफ्स दिख जाएंगी, चीज़ें अपडेट होती दिख जाएंगी। ऐसे ही अभी जो निकल के आ रहा है और जो एक इंटरेस्टिंग जो, जो न्यूज़ है इंडियन यूज़र के लिए वो है Floki ने पार्टनर किया है इंडियन क्रिकेट जाइंट के साथ में। अब इंडियन क्रिकेट जाइंट्स जो लेजेंड्स हैं हमारे, उनकी एक टीम है जो कि प्ले करेंगे और ये जो सारा कुछ है जो इसका नाम है India महाराजा, और ये एक टूर्नामेंट होने वाला है जिसको जो होने वाला है दोहा कतार के अंदर, और जो शुरू होगा 10 मार्च 2023 से। और इसके अंदर ये इसको स्पॉन्सर कर रहे हैं या मार्केटिंग पार्टनरशिप उनके साथ में की है। और आपको बता दूं कि हम सबको पता है India के अंदर क्रिकेट का कितना क्रेज़ है, और यहाँ पर जो बड़े-बड़े नाम निकल के आ रहे हैं जो इस टूर्नामेंट के अंदर खेलने वाले हैं, गौतम गंभीर हो गया, इरफान पठान हो गया, यूसुफ पठान हो गया, सुरेश रैना, रॉबिन उथप्पा, तो हरभजन सिंह, तो तिल, तिलक रत्ने दिलशान, तो ऐसे ऐसे नाम जो हैं इस जो टूर्नामेंट के अंदर पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और इसके अंदर इन्होंने स्पॉन्सरशिप या पार्टनरशिप की है, और पार्टनरशिप के अंदर जो है प्रैक्टिस यूनिफॉर्म होगा उस पर ब्रांडिंग होगी, Floki ब्रांडिंग जो होगी फिक्स्ड पैरामीटर ब्रांड्स के साथ में, Floki branding on giant screen होगी, तो सोशल मीडिया मेंशंस होंगे, तो ये सारी चीज़ों के अंदर Floki का नाम यहाँ मेंशन होगा। तो कहीं ना कहीं India को इन्होंने टच करने की, India को देखो Cryptocurrency के अंदर आज की डेट में कोई इग्नोर नहीं कर सकता, और उनको भी पता होगा कि एक अच्छा खासा यूज़र बेस मीम कॉइन का और बात करते हैं उससे रिलेटेड कॉइन का Floki भी हमने जो हमें ऑब्जर्व हुआ है कि बहुत सारे लोग India के अंदर होल्ड करते हैं, तो कहीं ना कहीं इंडियन यूज़र को इन्होंने टच करने की कोशिश की है। क्रिकेट आपको पता है क्रिकेट एक बहुत ही दिल से जो है India के अंदर पैशन की तरह लिया जाता है, और उसके अंदर उन्होंने इस जो है एक बड़ी अपडेट निकल के आई है, और हो सकता है इसके बहाने वो इंडियन यूज़र को पेनिट्रेट या अवेयर करना चाहते हो कि भैया हाँ हम जो है यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं। रैंक इसकी लगभग 200-220 के आसपास चलती है, और जिस हिसाब से ये एक्टिवली काम कर रहे हैं तो हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर ये और ज़्यादा एक्टिव आपको होते दिखे या इसके अंदर ग्रोथ होती दिखे। प्राइस वाइज अगर मैं बात करूं तो हमें क्या करना चाहिए दोस्तों, अगर इसका डे कैंडल के अंदर आप देखते हो तो ऑलरेडी ये 4-5 गुना बढ़ चुका है। तो यहाँ पर अगर आप एंट्री के लिए देख रहे हो, अगर आप होल्ड करते हो तो जिस हिसाब से देख रहे हैं कि अगर आप इसके ऑल टाइम हाई से देखते हैं तो एक नई कैंडल बननी शुरू हुई है, तो पोटेंशियल इन फ्यूचर काफ़ी हो सकता है। लेकिन अगर, अगर मैं शॉर्ट टर्म में बात करता हूँ तो हम इसके अंदर एंट्री के लिए देखेंगे 0.00025 के आसपास और 0.0002 के आसपास अगर ये आता है तो एक अच्छी एंट्री आपके लिए पार्ट के अंदर हो सकती है। इसके टारगेट क्या हो सकते हैं, 0.000065 से लेके 0.001 तक, ट्रिपल जीरो वन वन तक भी इसके अंदर पोटेंशियल है, ये आपको देके जा सकता है। यानी कि अगर मैं बात करता हूँ एक अच्छे रेट पे मिल जाए और लॉन्ग टर्म का विजन है तो आप यहाँ पर इसके अंदर भी बना सकते हो, लेकिन पेशेंस करना राइट एंट्री के लिए। और Elon musk के ट्वीट लगातार आते रहे और जिस हिसाब से हमें लग रहा है कुछ रेगुलर इंटरवल पे आते हैं, अच्छे डिप में मिले तो आप इसके अंदर एंट्री बना सकते हो। बाकी ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, क्योंकि हमने देखा है कई बार बड़े-बड़े प्रोजेक्ट फेल होते हुए भी। तो हमारी जो हमारा काम था कि हम आपको एक इन्फॉर्मेशन दे सकें। और पोटेंशियल की बात करें तो आपको पता है ज़्यादातर जो बड़े कॉइन्स हैं वो अपने ऑल टाइम हाई से बहुत नीचे हैं, तो ये भी एक नीचे आया हुआ है। मार्केट का माहौल अच्छा हो रहा है तो ये भी एक अच्छा परफॉर्म कर रहा है। टीम एक्टिव लग रही है। ओवरऑल पिक्चर मैंने आपको बताई दी है क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। और Indian users के लिए भी कहीं ना कहीं जो इंडियन क्रिकेट जो महाराजा टीम की बात करें उसके अंदर उन्होंने स्पॉन्सरशिप की है, वो भी एक बड़ी अपडेट है Indian यूज़र्स के लिए। तो ये ओवरऑल पिक्चर चल रही है और उम्मीद करता हूँ इस पिक्चर से आपको बहुत कुछ क्लियर हुआ होगा Floki के लिए। आपको राइट एंट्री देखनी है और राइट एंट्री के लिए थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है ना। उस हिसाब से जल्दबाजी नहीं करनी है किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, हमारी फैमिली का हिस्सा बनना बिल्कुल मत भूलिएगा। Twitter Telegram को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ उसी से हमें फॉलो कीजिएगा और इनकी जो डिटेल्स हैं वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको वेबसाइट की, तो आप जाके ज़रूर इसके बारे में और रिसर्च कीजिएगा। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।